1000 में 4 Tyre. ब्रेकिंग में कैसी? आज बहुत टाइम बाद टाइम मिला है कि Tyre चेंज करवाने गाड़ी का। अभी हिमाचल ट्रिप से वापस आया, प्लान तो उससे पहले ही चेंज करवाने का था, लेकिन सोचा चलो थोड़ा सा डिले करते डिले करते, लेकिन फिर ट्रिप पे पता लगा कि नहीं पहले ही करवा लेने चाहिए थे, क्योंकि गाड़ी वहाँ पे स्लिप मार रही थी। तो फाइनली चेंज करवा रहा हूँ और दो काम करवाने, एक तो Tyre चेंज होंगे प्लस गाड़ी का बुश का काम होगा नीचे, जो कि लद्दाख ट्रिप से आते ही वो हो, मतलब ये था कि उसका काम होना है। लेफ्ट साइड से गड़ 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 की आवाज़ जैसे गड्ढों में बहुत ही ज़्यादा आ रही थी। इस बार तो एकदम ऐसा हो गया कि अब तो प्लेन रास्ते पे चलने लायक है बस। तो एक तो वो काम करवाना, पहले Tyre चेंज करवा रहा हूँ। फिलहाल जैसे जो कंपनी के Tyre आते वही हैं, और ये चल चुकी है 53,045 किलोमीटर्स, तो ठीक है, एवरेज लाइफ है Tyre की, और मतलब 30-40 तो कम ही होते हैं, और ये जो 50-60 के बीच का रहता है नहीं ठीक रहता है। अपोलो के साथ दिक्कत ये है कि इसमें Tyre नॉइज़ बहुत है। अगर मैं अपोलो का Tyre लूँ मुझे पड़ेगा अराउंड 6700 6800 लगभग 6700-6800 का, ठीक है। ब्रिजस्टोन पे जाऊँगा तो वो पड़ेगा मुझे लगभग 8000 8100, तो है 1300-1400 रुपये का गैप है, तो काफ़ी होता है एक Tyre पे, लेकिन क्वालिटी मैटर्स। अब मैं कुछ चीज़ें बता दूँ कि अगर Tyre घिसता है तो क्या क्या चीज़ें आप एक्सपीरियंस करते हो, ठीक है। ये कौन नॉलेजेबल चीज़ें दी हुई काफ़ी दिन हो गया तो बताता हूँ। Tyre जब घिसेंगे सबसे पहली बात हवा जल्दी जल्दी निकलेगी, वो कहते हैं ना Tyre छन जाता है, मतलब क्या कहते हैं हवा जल्दी रिसती है। पंक्चर जल्दी होंगे क्योंकि जो ग्रिप थी वो ख़त्म हो गई है, पंक्चर Tyre नरम हो चुका है, ठीक है। फिर Tyre नॉइज़ भी काफ़ी आएगी क्योंकि Tyre की कुशनिंग का वो जो नीचे का मटेरियल था जो आवाज़ ये सब रोकता है, ड्यूरेबिलिटी बढ़ाता है Tyre की, वो जा चुका है, तो Tyre नॉइज़ काफ़ी आएगी। फिर पंक्चर ज़्यादा होगा वो बता दिया, और ग्रिप काफ़ी कम हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, अगर हाई स्पीड पे कटवट मारते हो और टर्न मारते हो तो ये नहीं मार सकते, फिर वो स्लिप करने लगती है। और उसके बाद अगर झटके से गाड़ी उठाओगे, सपोज मैंने रोकी ब्रेकर से झटके से भगाना चाह रहा हूँ, तो वहीं पे स्पिन करने लगती है। ये नहीं है कि खड़ी होगी वहीं पे, लेकिन स्पिन करते हुए चलेगी। फिर ब्रेकिंग में भी दिक्कत, तो काफ़ी सारी ये चीज़ें होती है जो Tyre घिसने पे आपको फील होती हैं। घिसावट कैसे पता चलता है वो मैं बता दूंगा पहुंचेंगे तब। कितनी देर में हो जाएंगे सारे?
15-20 मिनट।
बस दिखा टिल्लू नज़दीक ले गई है।
कस्टमर अपने ऐसे हैं। हाँ जी,
यही पहचान होती होगी ना कि अगर इस पर आ गई तो Tyre मतलब घिसावट मतलब हो चुकी है, अब चेंज होंगे।
हाँ जी,
ये देखिए आ गए ना पट्टी लाइन
ये DOT है Tyre.
DOT।
हाँ
अच्छा ये देख भाई Tyre वैसे बची तो है पर अपने हिसाब की ना बची है, ठीक है ग्रिप, लेकिन इतनी ज्यादा भी ना है। थोड़ी सी भीड़ है, दुकान अनलोड ही करिए। अच्छा कुछ है, एक चीज बताइयो, ऐसा है कि 13 इंच तक ये कंपनी अच्छी है, 15 इंच के Tyre तक यह कंपनी अच्छी है, या सबके लिए सब अच्छी है?
हाँ जी, Bridgestone तो सर कोई साइज ले लो, सब बेस्ट है।
Bridgestone बेस्ट है।
अच्छा ये वो वैरायटी है, इसमें ये 3 लाइन है बीच में, अपना वो है
हाँ हाँ जी, हाँ जी, ये T001 है, सबसे टॉप मॉडल है ये। एक ये आता है फिर ये थोड़ा सा, हाँ जी जी हल्का है थोड़ा इससे।
उसमें और इसमें प्राइस में फर्क है। Bridgestone में 3 वैरायटी हैं, 2 वैरायटी हैं।
हाँ नहीं, दो वैरायटी आती है इस मॉडल में।
चलो ठीक है, अपना तो वो ही डालो फिर जो बढ़िया है।
हाँ
कीमत में कितना, इन 400 500 600 का फर्क है ना,
हाँ, और आपको बिल्कुल फ्रेश ही दे रहा हूँ 2022 मॉडल की ये।
2000 फिर ठीक है ना ना वो तो आप पर डाउट है ही नहीं।
हाँ नहीं बिल्कुल फ्रेश, वो बात तो आप बेफिक्र रहो, हाँ बेफिक्र रहो।
एक बात है, घिसने के बाद टायर चौड़े ज्यादा लगते हैं ना। ये देख भाई फटाफट
आपके सामान तो
अंदर से तो मक्खन है लो एकदम अंदर। <laughs> ओए लेके जाऊंगा। <laughs> देख यार क्या इज्जत कर दी। <laughs> देख भाई ये फर्क तो है, देख चौड़ाई इसकी ज्यादा लग रही है क्योंकि घिसावट है ना, घिसावट की वजह से प्लेन हो गया।
हाँ
वैसे एक बात है, अगर गाड़ी जब टर्न करूंगा ना स्टीयरिंग में तो ये ज्यादा चौड़ा लग रहा है वैसे, क्योंकि इसमें ये 4 लाइन थोड़ी चौड़ी चौड़ी है ना, इसमें 3 है, टायर लग चौड़ा ही जा रहा है बस। वैसे तो बराबर घिसे है ना, कानी तो नहीं दबा रही ना कोई भी। अलाइनमेंट टाइम टू टाइम करवाई थी मैंने।
ये घिसने के बाद चौड़ा ऑटोमेटिक दिखाई देगा। और यहाँ से इसका व्यर्थ है ना, देखो ये देखो भीड़ है, अब रिम में डलेगा ना फिर वो चौड़ा हो जाएगा।
हाँ अच्छा, हाँ हवा डालने के बाद चौड़ा हो जाएगा थोड़ा।
लो जी वीरो टायर बात।
टायर पवा दे टायर, ताकि अब वो लीक ना हुआ, वापस लीक हो तो पता लगे। अब देखो चौड़ाई लगा, अब बराबर ना है, देख फर्क इल्यूजन बस दिख रहा है कि हाँ वो चौड़ा है क्योंकि घिस चुका ना टायर। ये एकदम नया है, साइज बराबर है 215 60 R 16 बराबर ही है। ले भी दिखा दूं साइज, ये रहा देख, ये रहा 215 60 R 16।
ये डेट भी बता दी, वीक और मंथ लॉकडाउन में भी
हाँ ये 09 मतलब सितंबर 2000, नहीं सितंबर तो आया ही नहीं है। <laughs> वीक है, ये वीक है ठीक है। 09 मतलब 9th week, मतलब लगभग फरवरी 2022।
वीक है 9 9 वीक 2022।
हाँ हाँ कानी बच तो रही है यार, टिल्लू रहने दूँ। ये देख, ओए ये देखिए पंक्चर ही है रोड़ी,
गर्म होकर बैठ रही है,
ये देख
दिखा।
देखा ये चीज़ थी, निकालिए, निकल जाएगा इससे, निकालिए, टूट गया।
ना ना थोड़ी को ना लो है, लो का कुछ
दिखा क्या चीज़ है, लो है, जंग लग रहा है। अब बैलेंसिंग हो गई, वेट लगेगा इसमें।
खड़े आ जाएंगे यारू।
अम्बा जहाँ बंद ना हो डिग्गी।
नो है पट पट एक आंख ऊपर आ जाओ, एक खड़े हो जाओ, एक चलो सुधा कर ले।
<laughs> ठीक है ठीक, परले बड़े का गाला ना भाई, खड़े हो सम।
इधर देना रे कान कह दी
ये तो पागल है क्या?
एक बार मैं पकड़ मैं धरवाऊं। कान क्या तर ले आओ तो फिर अरे तू ले आओ तो ताने
यो बैठा कि तो परा नहीं धरना पड़ेगा, बस में चले जाओ।
मैं ना जाऊँ बस।
ले वरान ले
ले सीट पे धर दे, ले कोई ना, सीट पर रख दे।
सीट पे धर दी फिर आलो सुक्को कपड़ो मार लिए।
हाँ जी,
बात कर
आपका Tyre तो फिर भी कितना पुराना था, देखो नया Tyre देखो बंदा।
ये भी नहीं ले रहा कोई,
हाँ ये भी ऐसे ही जाएंगे बंदा।
छोटी गाड़ी में तो डलवा ले हैं लोग पुराने। ये तो कंडीशन कितनी बड़ी, आधा ही चल रहे हो Tyre तो।
देख आधा के भी 80% माल है बस, वही है हमारा फिर पत्थर जैसे चले बहन जो सारी गाड़ी।
कौन सी वो
हाँ टाइट तो है, और स्लिप करेगी हवा वो मारते ही, ब्रेक मारते ही।
पट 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 कर रहा है रोड पे
ये बस चेक करवाए ना धनी ने आज करवा दिया। चारों Tyre नया लेगो भी कहीं ना कोई
और ब्रिजस्टोन का डलवाया, ये तो नया Tyre ही छोड़ दी।
कति नए बच रहे हो तुम। ये सही है, कोई 800 डाल ले जाएगा।
इन ये <laughs> 800 को ना स्विफ्ट का तो नहीं है।
कितना साइज है?
हाँ देखा स्विफ्ट का है।
कटने की वारंटी नहीं है कोई मैन्युफैक्चरिंग।
वारंटी क्या बताते, वारंटी ऑनलाइन आएगी? कितनी वारंटी इसकी?
हाँ 2 इयर्स की होती है, फूल फाल जाए, तार टूट जाए, रिम से बचक जाए, कोई कमी आती नहीं।
किस फूलने की भी होगी ना, कट की नहीं है वैसे।
साइड में गुमड़ा उठा था
है नहीं, बाकी वो भी हो गया तो वो भी करवा देंगे आपका 50% के और
चलो ठीक है, कट फिर वो कह देंगे भाई आपने पत्थर पर चढ़ा दी, कहीं और चढ़ा दी।
होता नहीं है, बाकी करवा दूंगा।
चलो ठीक है,
हाँ, मैं जितनी कोशिश होती है देखो कोशिश कर सकता हूँ लेर सवेर, बाकी यही रहता है भाई करवाओ कस्टमर।
पकड़िए
ठीक है,
वे मैं अपने व्यू के ऊपर आपको कह रहा हूँ जो मैं कोशिश कर लूँगा आपके लिए।
चलो ठीक है, धन्यवाद। वैसे तो संभल के चलाऊँ पर कट का पता थोड़े लग जाए कब लग जाए। दे लो कब कोई सोचे स्पॉन्सर्ड है, पे करे Tyre के। <clears throat> वारंटी वैसे सबसे ज़्यादा कौन सी कंपनी दे रही है आजकल? 5 साल है शायद, कोई 5 साल है,
बहुत सीएट वगैरह देती है। कटने फिटने की सभी में आएगी ना, वो 2 साल की आएगी, बाकी 5 इयर्स होती है।
5 इयर्स।
हाँ, कटने फिटने की 2 साल की आती है।
ये बिल ऑनलाइन भी भेज देंगे वो?
नहीं, बिल ऑनलाइन ही आएगी, वारंटी ऑनलाइन आएगी।
अच्छा, खाली वारंटी ऑनलाइन हो जाएगी, ठीक। चलो एक काम करते हैं, अब टायर चेंज हो गए हैं तो मैं आपको इसकी परफॉर्मेंस भी दिखा देता हूँ कि ब्रेकिंग में कैसी है। मैं अपोलो में दिखा चुका हूँ, टायर्स की नॉइज़ आती है लेकिन ब्रेकिंग बहुत ही ज़बरदस्त है Brezza की। कुछ गाड़ी का कमाल है, कुछ टायर्स का। तो अब मैं ब्रिजस्टोन के अंदर बताता हूँ कैसा रिस्पॉन्स है। अपोलो में तो क्या है, थोड़े से टायर्स के निशान पड़ते हैं, आवाज़ करती है ABS की, वो अलग चीज़ है, लेकिन टायर के निशान ज़रूर पड़ेंगे। तो मैं एक बार आपको ब्रिजस्टोन के अंदर अपग्रेड करने के बाद इनका रिस्पॉन्स दिखा देता हूँ क्या है, ठीक है। 80 के ऊपर मैं इमरजेंसी ब्रेकिंग करूँगा। <clears throat> 80 पहुँच चुकी है, 90। हाँ थोड़ी सी यार एक साइड तो गई थी गाड़ी, आवाज़ तो है टायर में।
एक नंबर।
<laughs> देख एक तो सही बताऊं, ब्रेकिंग जो तुरंत बाइट है ना वो फिलहाल अपोलो में बढ़िया था, क्योंकि एक तो घिस चुके थे वो, तो ब्रिजस्टोन में फिलहाल ना है बाइट, वो दिक्कत नहीं है, लेकिन ब्रेकिंग यार अपोलो की तरफ ज़्यादा मन है मेरा कि अपोलो में थोड़ी सी बेटर थी इससे। एक चीज़ ये भी हो सकती है कि टायर अभी बिल्कुल नए हैं तो थोड़े से टायर रोड पे चलेंगे, थोड़े से रमा होंगे तो ब्रेकिंग इंप्रूव हो जाएगी। लेकिन प्रेशर, हाँ प्रेशर उन्होंने शायद 38 और 40 के आसपास किया है, क्योंकि एक बार जो नया टायर होता है उसकी फिटिंग ज़रूरी है, वरना कानी जो साइड होती है ना, साइड वाल वहाँ से हवा लीक करती है, तो एक बार ज़्यादा प्रेशर डाल के दिया 38 या 40, अच्छा 38 करा ना, 40 के आसपास, और थोड़े दिन में उसे नॉर्मल कर देंगे एक वीक के बाद, ताकि टायर अपनी शेप ले ले, उसके बाद कम कर देंगे।
Tyre प्रेशर भी तो जाता है। 40 40।
तो अभी तक का जस्ट मैंने कितने 2 किलोमीटर गाड़ी मुश्किल से चलाई होगी, तो अभी तक के हिसाब से अगर बताऊँ तो अपोलो की बेटर है ब्रेकिंग। बाकी थोड़े दिन में रिव्यू दे दूंगा, लगभग महीना 20 दिन के अंदर जब गाड़ी थोड़ी चला लूंगा तो उसके बाद। आप चलो बुश वाला इसका काम करवाते हैं।
बस। मोनू मिस्त्री है।
मोनू
चला के देखा देखो।
चला के दिखाओ, हम झूठ बोलना है यार। <laughs>
जा जा।
चल भी चला, अब देखिए आवाज है ना, तो इसका बुश वुश देख ले एक बार दोनों साइड का, लेफ्ट का तो खत्म ही है
सोकर माउंट डलवाया है तने मैं।
ना। ना नहीं ये गाड़ी यार 2 साल हुआ है, कुछ नहीं छिड़वाया गाड़ी का आज तक। पहली बार बाहर काम होगा, एक डिस्क पैड जरूर डलवाई थी आपको उस्ताद के पास, बाकी कोई काम नहीं है। ट्राई लिया है मेरे को सही को ना उस दुकान में। <laughs>
ये तो गलत बात है भाई तेरी।
भाई कुछ खत्म हो गया।
नया टायर घस दिया तने, 1 किलोमीटर चला दी गाड़ी।
खुलो रहेगा ना यो।
<laughs>
ट्रक आलो तेज आओगा, हवा ते और रन पड़ जाओ इस हिसाब है।
हेलो हाँ तो Brezza का बुश है जल्दी रोड
ये
चलना भाई फिर नहीं चल कोई ना, बनी वही बात
ना मिलेगा भाई।
अपोलो का ही उतरवा के ले, एक डल्लप को है, बाकी तीन अपोलो का।
जरूरी थी बताना। <laughs> क्यों रे बढ़िया कंडीशन तो सही है वैसे, कट what ना है कोई भी टायर में। 15,000 चालू है मात्र। <laughs> ना ना 50
15,000 में ये 250 रुपये मीटर है इसमें।
16 इंची टायर है,
अपोलो का तीन अपोलो का है, एक डल्लप को है।
देख लो एकदम नया ही भीतर से। <laughs>
1000 में 1000।
चारों हजारों में बात बनी भाई। आने का मैं खड़े हो जाऊं, 1000 में 4 टायर। चलो अब रिव्यू देता हूँ जो जो काम आज हुआ। टायर का आपने देख लिया, जो घिसावट थी वो सब देख ली, नए टायर डल गए ब्रिजस्टोन के। 32,400 का बिल था, जिसमें गाड़ी की बैलेंसिंग भी हो गई है और नलकी तो इसी की थी ओरिजिनल, तो मैंने वो नहीं छिड़वाई और उन्होंने टोपी ऊपर लगा दी, वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो टायर हो गए, बैलेंसिंग फिटिंग सारा 32,400 में, यानी 8100 का एक टायर इसमें पड़ा है, ठीक है। अब दूसरी बात, टायर डलवाने के बाद फ़र्क मुझे क्या महसूस हो रहा है। सबसे पहले तो ऑब्वियस सी बात है कि नए टायर डल गए तो अब टायर की ग्रिप अच्छी है, वो स्किड मारने के और इधर उधर रोल होने के, रोलिंग के चांसेस कम हो गए हैं। टायर नॉइज़ इनमें हल्की सी मुझे कम फील हो रही है, ठीक है, हल्की सी, मैं ये नहीं कहूँगा कि दिन रात का फ़र्क पड़ेगा, ऐसा तो नहीं है, थोड़ा बहुत फ़र्क ज़रूर पड़ा है। तीसरा, स्टीयरिंग अब ज़्यादा सॉफ्ट हो गया, ठीक है, ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो गया, क्योंकि उस घूमता तब भी था, लेकिन दिक्कत क्या होती है वो टायर घिस के ना थोड़े चिकने हो गए थे, तो उसकी वजह से टायर में मुझे इतना ज़्यादा फील, स्टीयरिंग में ज़्यादा मज़ा नहीं आता था। अब इनमें थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब उनमें थोड़ा सा स्लिप होती रहती थी गाड़ी, इसमें नहीं होती है।
और अब हवा थोड़ी सी ज़्यादा टाइट है तो ब्रेकिंग का आपने देख ही लिया था, थोड़ी सी इधर जा रही है गाड़ी तो, क्योंकि 40-40 हवा कर रखी है फिटिंग करने के लिए ढंग से। तो अब स्टीयरिंग में ज़्यादा मज़ा आता है, अब ब्रेक लगाओ चाहे झटके से उठाओ, अभी कोई दिक्कत नहीं है। बुश का काम था वो थोड़े दिन बाद करवा लूँगा, वहाँ से जब मैं निकलूँगा किसी और काम के लिए। बाकी एक पॉल्यूशन करवाना था, छोटी मोटी चीज़ें। So this was all about this video. Tyres को लेके ज़्यादा रिस्क मत लेना, ज़्यादा डिले मत करना, क्योंकि लगभग उतने ही पैसे के डलेंगे और 2-4 हज़ार किलोमीटर ज़्यादा चला पाओगे। लेकिन नुकसान ये हो सकता है कि कभी कभार कोई रोड़ी पत्थर कुछ भी आके अगर लगा तो टायर फट सकता है, फिर थोड़ा थोड़ा नुकसान, थोड़े से पैसे बचाने के चक्कर में ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। So thank you so much for watching the video.